रितिका की हाल ही में परम नाम के लड़के से शादी हुई होती है। दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। परम, तुम्हें पता है तुम दुनिया के सबसे हैंडसम हस्बैंड हो और तुम्हारी सबसे खास बात जिसे देखकर मुझे तुमसे और भी ज्यादा प्यार हुआ था वो है तुम्हारे ये डैशिंग काले घने बाल। एकदम हीरो लगते हो तुम इनमें। <laughs> अच्छा जी, ऐसी बात है क्या? Well, thank you so much. <laughs> चलो अब हमें अपने कैंडल लाइट डिनर के लिए लेट हो रहा है, लेट्स गो। हाँ परम, चलो चलते हैं। पहले तो दोनों के बीच में सब कुछ एकदम ठीक होता है, लेकिन कुछ सालों बाद अचानक से बढ़ती उम्र के साथ साथ परम के काले घने बाल झड़ने लगते हैं और वो धीरे धीरे टकला होने लगता है। ये देखो परम, मुझे फिर से बाथरूम में तुम्हारे झड़े हुए बाल मिले। ये तुम्हारे बालों को क्या हो रहा है परम? अपने टकले पर देखो, तुम्हारे पास तो सिर्फ गिने चुने ही बाल बचे हैं। परम, हमें अभी डॉक्टर के पास जाना चाहिए। लेकिन रितिका, मेरे दोस्त मिथिल के भी बाल झड़ते जा रहे हैं। उसने कई डॉक्टर को दिखाया, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। रितिका बहू, तू चिंता मत कर, मैं घरेलू इलाज से ही इसके गंजेपन को ठीक कर दूंगी। इसके लिए डॉक्टर के पास जाने की कोई जरूरत नहीं है। हम घर की घर में ही इसके बाल वापस लेकर आएंगे। हाँ बहू, ममता सही कह रही है। नहीं माँ जी, आप सही नहीं हो। अरे अगर घरेलू इलाज से ही सब कुछ ठीक होना होता तो डॉक्टर क्या ढोल मजीरे बजाने के लिए बैठे हैं क्या? आप तो कुछ भी बोलती रहती हो। मैं परम को अपने साथ लेकर जाऊंगी और उसे बड़े से बड़े डॉक्टर को दिखाऊंगी। रितिका अपनी जिद पर अड़ जाती है और वो परम के गंजेपन को दूर करने के लिए उसे कई सारे डॉक्टर के पास लेकर जाती है, जो उसे कई सारी दवाइयाँ और अलग-अलग प्रकार के शैम्पू देते हैं, लेकिन किसी से भी परम को कोई फर्क नहीं पड़ता। वहीं दूसरी तरफ ममता के उपाय से भी परम के बालों पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता। एक दिन जब रितिका के भाई के बेटे का जन्मदिन होता है, तभी उसे और परम को बुलाया होता है। परम, तुम्हारा यह गंजापन तो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहा, और ऐसे हालात में मैं तुम्हें अपने साथ मायके हरगिज नहीं ले जाऊंगी। तुम एक काम करो, तुम ये विग पहन लो। अगर इसे पहनोगे तो तुम्हारा गंजा सिर नहीं दिखेगा। क्या?
बहू, मेरा बेटा ये विग नहीं पहनेगा, ये जैसा है वैसा ही रहेगा। तुम्हारे लिए या फिर दुनिया वालों के लिए उसे बदलने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन माँ जी, ये विग पहनने से परम का गंजा सिर नहीं दिखेगा और मेरे से ज्यादा इसकी बेइज्जती होने से बच जाएगी। मैं तो इसी की भलाई के लिए कह रही हूँ, क्या आप भी? लेकिन बहू। ठीक है रितिका, तुम्हारी तसल्ली और खुशी के लिए मैं ये विग पहनने के लिए तैयार हूँ। ठीक है? ठीक है Param, and thank you so much. फिर परम वो विग पहनकर पार्टी में चला जाता है, लेकिन वहां पर थोड़ी देर बाद परम का विग उसके सर से सरक कर नीचे जमीन पर गिर जाता है और उसकी बहुत बुरी तरह से बेइज्जती हो जाती है और उसका टकला सिर देखकर वहां पर मौजूद सभी लोग उस पर हंसने लगते हैं। <laughs> अरे इस घर का दामाद तो जवानी में ही टकला हो गया। <laughs> और नहीं तो क्या, ये तो उजड़ा चमन निकला। अरे टकले। <laughs> सबकी बातें सुनकर रितिका को बहुत शर्मिंदगी होती है और वो घर जाकर परम को खूब सुनाती है। परम, तुमने मेरी सारी इज्जत मिट्टी में मिला दी। हजार बार कहा था मैंने तुम्हें कि कोई गड़बड़ मत करना, एक वीक तक नहीं संभाल पाए तुम। तो अब मैं क्या करूं रितिका, मैंने क्या विग संभालने का कोर्स करके रखा है क्या जो मुझे ये विग संभालने आएगा? कुछ भी बोलती हो तुम सच में। ममता और मैंने तो पहले ही मना किया था, लेकिन तुम कहाँ किसी की सुनती हो। अरे ऐसी बेइज्जती होने से अच्छा तो यही होता कि तुम इसे बगैर विग के ही लेकर जाती। अरे इस चुड़ैल के कारण ही मेरा बेटा गंजा हुआ है। जब से ये इसके जीवन में आई है तब से मेरे बेटे की सुंदरता पर मानो ग्रहण ही लग गया है। वाह माँ जी वाह, अब तो आप सारा बिल मुझ पर ही फाड़ोगी, आपको और आता ही क्या है। देखो रितिका, अगर तुम्हें मुझे अपनी सहेलियों के सामने या फिर अपने घर वालों के सामने लेकर जाने में शर्मिंदगी महसूस होती है तो मुझे तुम मत लेकर जाया करो, मैं आगे से कहीं भी नहीं आऊंगा तुम्हारे साथ। रितिका उस दिन के इस तमाशे के कारण बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाती है और फिर एक दिन वो अपनी सहेलियों के साथ एक रेस्टोरेंट में बैठकर किटी पार्टी कर रही होती है। तभी उसे देर रात तक काफी लेट हो जाता है, जिस कारण घर के सभी लोग परेशान हो जाते हैं। परम बेटा, ये बहू कहाँ पर रह गई? कहीं उसके साथ कुछ गलत सलत ना हो जाए, इतनी रात जो हो चुकी है। रुको माँ, मैं उसे फोन करके पूछता हूँ। हेलो रितिका, कहाँ पर हो तुम? अभी तक तुम्हारी किटी पार्टी पूरी हुई या नहीं? टाइम देख रही हो क्या? कितना लेट हो गया है? हाँ परम, बहुत लेट हो गया है। वो एक्चुअली मैं सहेलियों के साथ मिलकर करवा चौथ पार्टी की प्लानिंग कर रही थी और गप्पे लड़ाते हुए वक्त का पता ही नहीं चला। I am really sorry Param, मैं अब भी निकलती हूँ यहाँ से। नहीं रितिका, तुम वहीं पर रहो, मैं आ रहा हूँ तुम्हें पिक करने। अब इतनी रात गए तुम अकेली कैसे आ पाओगी? क्या? नो वे परम, अगर तुम यहाँ पर आ गए तो फालतू में सियप्पा हो जाएगा। मेरी सारी सहेलियां तुम पर खूब हंसेगी। हेलो हेलो, अरे यार, मुझे फटाफट से इन लोगों के साथ निकलना होगा यहाँ से। लेकिन रितिका और उसकी सहेलियों के वहां से निकलने से पहले ही परम वहां पर पहुंच जाता है और टकले परम को देखकर रितिका की सारी सहेलियां परम पर हंसने लगती है। <laughs> ओ तेरी रितिका, यार तेरा पति तो टकला हो चुका है, पहले क्या दिखता था और अब। <laughs> हाँ रितिका, और तुझे तो हमारे साथ करवा चौथ की पार्टी ज्वाइन करने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि तू घर बैठे ही इसका टकला सिर देखकर अपना व्रत तोड़ सकती है। इसका टकला सिर किसी चांद से कम थोड़ी ना है। <laughs> बस करो तुम सब नॉनसेंस कहीं के। और परम तुम चलो यहाँ से। फिर रितिका गुस्सा होकर वहां से निकल जाती है। बालों के साथ साथ तुम्हारी अकल भी झड़ने लगी है क्या परम? तुम्हें पता था कि अगर मेरी सहेलियों ने तुम्हारा टकला सिर देख लिया तो वो तुम्हारा खूब मजाक उड़ाएगी, खूब हंसेगी तुम पर, लेकिन तुम फिर भी उनके सामने आए। क्यों परम, आखिर तुमने ऐसा क्यों किया? अरे नालायक लड़की, इतनी रात हो गई है, इसीलिए मेरा बेटा एक जिम्मेदार पति बनकर तुझे वहां पर लेने आया था और तू उल्टा उसी को सुना रही है, बेशर्म कहीं की। रितिका, काफी रात हो चुकी थी, इसीलिए मैंने आगे पीछे नहीं देखा और बस सीधे तुम्हें लेने वहां पर पहुंच गया। माँ और पापा भी तुम्हारे लिए काफी परेशान हो गए थे। देखो बहू, हमारे बेटे जैसा पति मिलना काफी मुश्किल है। अपने पति की सूरत नहीं सीरत देखो, वरना वो कहावत है ना कि तारों को गिनते गिनते तुम एक दिन अपने चांद को ही खो बैठोगी।
ये सब बकवास भरी बातें हैं और बस सुनने में ही अच्छी लगती है। इसे समझ आना चाहिए था। अगर ये अपने बालों का ठीक से ध्यान रखता तो आज ये दिन हमें नहीं देखना पड़ता। यूं अपने ही पति को मुझे दूसरों से यूं छुपाना नहीं पड़ता। अपने पापा को देखो परम, कितने बूढ़े हो चुके हैं, लेकिन फिर भी इनके बाल सही सलामत है और कितने घने भी है। लेकिन तुम्हारा सर वो तो किसी बंजर जमीन की तरह हो चुका है। बहू, ये तुम बहुत गलत कर रही हो। अगर तुम एक इंसान को उसकी सुंदरता से प्यार करोगी और उसके ऊपर टिप्पणी दोगी तो सच में एक दिन बुरी तरह धोखा खाओगी। लेकिन रितिका किसी की भी बातों पर इतना गौर नहीं फरमाती। फिर एक दिन उनके पड़ोस में एक नया अमीर कपल रहने आता है। तभी वह उन्हें रास्ते में मिलती है। हेलो, कैसी है आप? हम आपके नए पड़ोसी हैं। हेलो जी, मैं तो एकदम बढ़िया हूँ। आप बताइए, आप दोनों साथ में बहुत अच्छे लगते हो। जी हम भी बढ़िया है। And thank you so much. By the way, आपके घर पर जो आदमी रहता है वो आपके पति है क्या, जिनके सर पर बाल नहीं है? नहीं नहीं, ये आपसे किसने कहा? वो टकला मेरा कोई पति वती नहीं है, बल्कि वो तो मेरे घर का नौकर है, नौकर। बल्लू नाम है उसका। मेरे पति विदेश में काम करते हैं और वो तो काफी हैंडसम और डैशिंग है। ओ, ऐसी बात है क्या? That's great. Ritika उन दोनों के सामने अपनी इज्जत बढ़ाने के लिए झूठ बोल देती है, लेकिन उसकी सारी बातें ममता और अखिलेश सुन लेते हैं और घर जाकर सारी बातें परम को बताते हैं, जिसे सुनने के बाद परम को बहुत दुख होता है। रितिका, तुमने उन दोनों नए पड़ोसियों से जो भी कहा है वो बहुत गलत कहा। अरे मैं इतना बुरा हूँ क्या जो तुमने मुझे अपना नौकर बना दिया? अरे इससे इतना प्यार से क्या पूछ रहा है? और तू चुड़ैल मेरे बेटे को इतना नाम रखती है, लेकिन खुद को देख, बूढ़ी चुड़ैल दिखती है तू। डायन कहीं की, अपने ही पति के बारे में ऐसे बोलते हुए तुझे शर्म नहीं आई क्या? लेकिन माँ जी। चुप रहो रितिका बहू, आगे कुछ मत कहना। तुम आजकल बहुत जबान चलाने लगी हो। अरे कभी तो अपनी गलती मान लिया करो। हमारे बेटे ने क्या कमी रखी है तुम्हारे लिए, बताओ? तुम्हारे लिए हर वक्त हाजिर रहा, जो भी तुमने कहा वो सब किया उसने। तुम्हें अपनी जान से भी ज्यादा प्यार किया और तुमने उसके बदले में क्या दिया, बताओ जरा।
जाने दो पापा, क्योंकि मैं अब समझ गया हूँ। रितिका को बस मेरी सूरत से ही प्यार था, उसने मेरे मन से कभी प्यार किया ही नहीं। और रितिका, खूबसूरती का क्या है, आज है कल नहीं। शादी के टाइम पर तुम्हारे बाल भी कितने मजबूत और लंबे थे, लेकिन अब देखो कितने पतले और छोटे हो चुके हैं। हाँ, मैं मानता हूँ कि मैं अब उतना हैंडसम नहीं दिखता जितना पहले दिखता था, लेकिन इसमें मेरी क्या गलती है रितिका? और अगर तुम मेरी जगह होती और मैं तुम्हारे साथ ऐसा सलूक करता तो तुम्हें अच्छा लगता क्या रितिका? बताओ मुझे। परम की बातें सुनकर रितिका को उसकी गलती का एहसास हो जाता है और अब उसे काफी शर्मिंदगी महसूस होती है। मुझे माफ कर दो परम, और तुम सही कह रहे हो, मैं ही गलत थी क्योंकि मेरे देखने का नजरिया ही गलत था। माफ कर दो मुझे, मैं भूल गई थी कि कैसे तुमने हमेशा अपनी जिंदगी में मुझे अपने आप से आगे रखा, मुझे हमेशा खुश रखा और ऐसे हीरे जैसे पति को परखने में मैंने काफी देर कर दी। लेकिन आज आज मेरी आंखें खुल गई है परम। तुम जैसे भी हो मुझे अब कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अब मुझे एहसास हो चुका है कि इंसान का मन ही होता है जो उसे दूसरों से जोड़े रखता है। रितिका की बातें सुनकर परम और उसके माता-पिता उसे माफ कर देते हैं और उस दिन के बाद से वो दोनों साथ में खुशी से रहने लगते हैं। और परम भी अब किसी से भी शर्माए बगैर खुले में गर्व से अपने गंजे सर को लेकर घूमने लगता है और अपनी उस कमी को स्वीकार कर जीवन में हिम्मत जुटाकर आगे बढ़ता है। शिवानी की शादी अंकित से होती है, जो कि बहुत ही शराबी होता है। वो कुछ काम भी नहीं करता और शिवानी को बेरहमी से मारता रहता है, इसीलिए वह थक हार कर अपने मायके चली जाती है। मैं उसके साथ नहीं रह सकती हूँ माँ, इसलिए मैं यहाँ पर चली आई हूँ। वो कुछ भी काम नहीं करता और दिन रात शराब पीकर मुझे मारता रहता है। ये देखिए कितने निशान हैं मेरे शरीर पर। अरे नालायक लड़की, ऐसे अपना घर छोड़कर कौन चला आता है? भला हो बुरा हो जैसा भी हो, पति देवता होता है। तू वहां से यहाँ पर क्यों चली आई? इतनी मुश्किल से इसे किसी के गले में बांध दिया था और अब ये फिर से चली आ गई। हम्म, ऐसा क्यों कह रही हो भाभी आप? ये तो मेरा ही घर है ना। रहने दो अब, तुम अंदर चली जाओ और अपने कमरे में जाकर आराम करो। ठीक है भैया। फिर शिवानी अपने कमरे में चली जाती है।
शिवानी की माँ कल्पना ने उसे कभी प्यार नहीं किया होता, ना उसके भाई पार्थ और ना ही भाभी मेघा ने। उनके लिए एक लड़की होना बोझ समान था और इसीलिए उन्होंने उसकी शादी एक ऐरे गहरे शराबी अंकित के साथ कराकर अपने कंधे का बोझ हल्का किया था। अब फिर से मुझे ढेर सारे काम करने पड़ेंगे। हम्म, महारानी ससुराल छोड़कर मायके जो आ गई है। शिवानी अब मायके में रहते हुए देखती है कि सबके सब उससे कटे कटे रहने लगे हैं। माँ, मैं आपके घुटनों की मालिश कर देती हूँ, लाइए। नहीं नहीं, रहने दे तू, मैं खुद कर लूंगी। और वैसे भी मुझे अभी पाँच मिनट में मंदिर के लिए निकलना है। ठीक है माँ। ये अचानक से सबको क्या हो गया है? क्यों मुझे पहले जैसा अपनापन महसूस नहीं हो रहा? सब मेरे अपने होकर भी मुझे परायों की तरह क्यों ट्रीट कर रहे हैं? फिर एक दिन जब शिवानी का जन्मदिन आता है तभी उसे कोई भी विश नहीं करता। वो दिन के खत्म होने तक घर के सभी लोगों को विश करने का इंतजार करती है। फिर अगले दिन, माँ, भैया भाभी, आप लोगों ने मुझे कल विश क्यों नहीं किया? कल मेरा जन्मदिन था। मैं रात के ग्यारह बजे तक सबका इंतजार करती रही कि आप मुझे अभी आकर विश करोगे, लेकिन नहीं, मुझे कोई भी विश करने नहीं आया। अरे ओ निर्लज्ज लड़की, तूने ससुराल से मायके आकर जो झंडा गाड़ा है उसके कारण हमारी कितनी थूथू हुई है मोहल्ले में, और ये बात तू अच्छे से जानती है। बाहर निकलो तो सब पूछते हैं कि शिवानी mayka छोड़कर क्यों आई है, क्या जवाब देंगे हम उन्हें? लेकिन माँ, मोहल्ले वालों का तो छोड़ ही दो, लेकिन मेरा मन रखने के लिए तो आप लोग मुझे विश कर देते ना। अब बर्थडे हो गया ना, रात गई बात गई, चुपचाप अपना नाश्ता खत्म करो और फालतू के विषय पर चिकचिक करने की कोई जरूरत नहीं है। शिवानी अपनी भाभी को कुछ भी नहीं बोलती और चुपचाप सर झुकाकर नाश्ता करती है। फिर एक दिन अचानक से कल्पना सबके सामने पार्थ से कहती है, पार्थ बेटा, मैं अब बूढ़ी हो चुकी हूँ, मेरा आधा पैर तो अभी कब्र में जा चुका है और कब मैं पूरी की पूरी कब्र में चली जाऊंगी कोई भरोसा नहीं है। इसीलिए मैं ये चाहती हूँ कि मैं जाते जाते अपनी सारी जायदाद तेरे नाम पर कर दूं। क्या? अरे वाह बुढ़िया, जल्दी मर तू, फिर तो हमारी ऐशी ऐश है। हाँ बेटा, तुम्हारे पापा ने जाते समय सारी जायदाद, यहाँ तक कि ये घर भी मेरे नाम पर किया था, लेकिन अब मैं ये सब कुछ तेरे नाम पर करना चाहती हूँ। लेकिन माँ, मेरा क्या होगा? मेरी भी पूरी जिंदगी पड़ी है। अगर आप सब कुछ भैया के नाम पर कर दोगी तो मैं क्या करूंगी? मुझे भी तो पैसों की जरूरत लगेगी ना। अब अभी की बात देखिए, अंकित भी कैसा निकला, उसके कारण अब मुझे यहाँ पर मायके में आकर रहना पड़ रहा है। हाँ तो तुझे यहाँ पर रहने के लिए जगह तो मिल गई ना, तो फिर तुझे जायदाद की क्या जरूरत पड़ गई? और तेरा भैया है ना तुझे संभालने के लिए। लेकिन माँ, अरे हद है, माँ जी जो भी बोल रही है वो तुम्हारी भलाई के लिए ही बोल रही है, तो फिर तुम्हें समझ में नहीं आ रहा क्या? सोमवार को वकील आने वाला है पार्थ, केवल उस दिन के लिए ऑफिस से घर पर कुछ देर के लिए आ जाना, दस्तखत करने होंगे तुझे उस पर। और हाँ, तुझे भी उन कागजात पर दस्तखत करने होंगे शिवानी, इस संदर्भ में कि तू आज के बाद कभी भी पार्थ से जायदाद का कोई हिस्सा नहीं मांगेगी और सारी जायदाद पर सिर्फ और सिर्फ पार्थ का अधिकार होगा। ठीक है माँ, जैसा आप कहो। सोमवार को वकील घर पर आता है, तभी पार्थ और शिवानी दोनों उन कागजात पर दस्तखत करते हैं और इस तरह से सारी जायदाद अब पार्थ के नाम पर हो जाती है। फिर कुछ महीनों बाद अचानक से कल्पना की तबीयत बहुत खराब हो जाती है और उसका उसी में देहांत हो जाता है। अब कल्पना के जाने के बाद मेघा शिवानी के साथ बुरी तरह पेश आने लगती है। अरे ओ चुड़ैल, चल ये टीवी देखना बंद कर और जाकर रसोई के सारे काम निपटा। अब तेरे ऐशो आराम के दिन चले गए, जा जाकर कोई काम धाम कर, बड़ी आई आराम करने वाली। ये आप क्या बोल रहे हो मेघा भाभी? हाँ, मैं वही बोल रही हूँ जो तू सुन रही है। और हाँ, रसोई के काम करने के बाद तेरे लिए बहुत सारे काम हैं और तुझे अब से घर के सारे काम करने होंगे, वरना मैं तुझे आज खाना ही नहीं दूंगी और ठंड में बाहर आंगन में खड़ी करूंगी, समझी तू? लेकिन भाभी, आप ऐसा क्यों कर रही है? और माँ जाने के बाद ही आपको क्या हो गया है? आप मेरे साथ इस तरह से पेश क्यों आ रही है? चल चल, ये सारे नाटक मेरे सामने मत कर और ज्यादा बकवास मत कर और टाइम वेस्ट किए बिना जल्दी से खाना बना, क्योंकि आज तो मुझे बड़ी तेज भूख लगी है। मेघा अब शिवानी से दिन रात काम कराती है और उसने काम करने में जरा भी आलस किया या फिर किसी बात के लिए मनाही की तो वो उसे बहुत मारती है। फिर एक दिन शिवानी मेघा की सारी बातें पार्थ से जाकर कहती है, ये देखिए पार्थ भैया, किस तरह भाभी ने मुझे गरम तवे का चटका दिया है और किस तरह मुझे आपके बेल्ट से मारा है। मुझे बहुत दर्द हो रहा है भैया, प्लीज आप भाभी को समझाइए ना कि वो मुझे इस तरह से ना मारे।
अरे मैं क्यों समझाऊं मेघा को, तुम्हारी ही कोई गलती रही होगी, वरना मेघा को क्या शौक आया है तुम्हें इतनी बेरहमी से मारने का। तुम्हारे ही नखरे बढ़ गए हैं आजकल। जाओ जाकर मेरे लिए चाय बनाकर लाओ, और हाँ, ब्रेड पर मक्खन लगा कर देना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये सब क्या हो रहा है मेरे साथ? भैया और भाभी माँ के जाने के बाद कितने बदल गए हैं। हाँ, मैं जानती हूँ कि मेरे लड़की होने के कारण माँ ने मुझे कभी प्यार नहीं किया, लेकिन उन्होंने मेरा ख्याल तो रखा ही था ना। शिवानी को अपने भैया और भाभी का ये बदला हुआ रूप देखकर बहुत दुख होता है। फिर एक दिन, पूरे बीस मिनट हो चुके हैं और ये लड़की अभी तक नहीं आई घर पर। इसे तो मैंने मेकअप का सामान लाने के लिए मेरी दोस्त किशोरी के पास ही तो भेजा था। तभी वहां पर शिवानी आती है। माफ कीजिए भाभी, वो मैं मैं वो पड़ोस वाले मोहित से बात कर रही थी। मेरा बचपन का दोस्त है ना वो, यूं ही रास्ते में मिल गया और फिर बातें होने लगी। ये लीजिए आपका मेकअप का सामान, किशोरी दीदी ने धन्यवाद कहा है आपको। ठीक है, इसके बारे में तो पार्थ से जाकर कहना होगा और उसके मन में इसके लिए जहर घोलना होगा, ताकि ये बाहर जाकर ये सब कर ही ना सके और इसका जीना और भी ज्यादा दुश्वार हो जाए। हाँ, यही करूंगी मैं। फिर मेघा पार्थ के पास जाकर शिवानी के खिलाफ चुगली करती है और उसे खूब भड़काती है। ये मैं क्या सुन रहा हूँ शिवानी, तुम अब गैर मर्दों से जाकर बात करने लगी हो। लेकिन भैया, मोहित तो मेरा बचपन का दोस्त है, आप भी तो जानते हो उसे। अब तुम दोनों कोई स्कूल जाते हुए बच्चे नहीं रहे, वो अब बड़ा हो चुका है, बच्चा नहीं रहा और उसकी शादी हो चुकी है जैसे तुम्हारी हुई है। लेकिन तुम बेशर्मों की तरह अपने पति को छोड़कर यहाँ पर चली आ गई और अभी तक हमारे सर पर बोझ बनकर बैठी हो। लेकिन अब बस, बहुत हुआ, हम तुम्हें अब और नहीं झेल सकते। ना तो तुम कोई काम ठीक से करती हो और ना ही अब घर पर ठीक से रह रही हो। दफा हो जाओ यहाँ से। और नहीं तो क्या, सोचा था कि तुमसे काम करवा कर तुम्हारे बोझ होने का हिसाब चुकता कर लूंगी, लेकिन नहीं, तुम तो कोई भी काम ढंग का ही नहीं कर पाती। अब निकल जाओ यहाँ से, क्योंकि तुम्हारी अब इस घर में कोई जगह नहीं है। नहीं भैया भाभी, मैं इस घर को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, क्योंकि ये घर मेरा है। क्या तेरी इतनी मजाल? अरे भूल गई क्या, माँ जी ने ये घर और बाकी की सारी जायदाद पार्थ के नाम कर दी है। नहीं, कोई बात नहीं भूली मैं, लेकिन मैंने आप लोगों से एक बात छुपाई है। उस दिन माँ ने जब मुझे बताया कि मुझे जायदाद का कोई भी हिस्सा नहीं मिलने वाला है, तभी उसी दिन मैं चुपके से लॉयर के पास चली गई और मैंने उसे मेरे पास सेव किए हुए पूरे पाँच लाख रुपए देकर पेपर चेंज करवा दिए और ऐसे पेपर्स बनवाए जिनमें ये लिखा था कि ये घर पूरी तरह मेरे नाम पर है और बाकी की जायदाद का पचास प्रतिशत हिस्सा भी मेरे नाम पर है और बाकी का पचास प्रतिशत भाई के नाम पर। क्या?
क्या?
हाँ, क्योंकि मैं जानती थी कि मेरा भविष्य क्या होने वाला है और आप सब मुझसे किस तरह से पेश आओगे, इसीलिए मैंने अपनी सुरक्षा के लिए ये सब किया। मैं तो आप दोनों के साथ प्यार से रहना चाहती थी, लेकिन आप दोनों ने मेरे साथ बहुत गलत किया है। मैं तो सब कुछ सह भी लेती, सारे काम भी कर लेती, लेकिन आप दोनों तो अब मेरे चरित्र पर शक करने लगे हो और ये बात मुझे बिल्कुल भी मंजूर नहीं। और रही बात इस घर की, तो अब आप दोनों निकलिए मेरे घर से, वो भी अभी के अभी। शिवानी की बातें सुनकर मेघा और पार्थ के होश उड़ जाते हैं और तभी दोनों को ना चाहते हुए भी शिवानी से माफी मांगनी पड़ती है। नहीं शिवानी, प्लीज ऐसा मत करो, हम ये घर छोड़कर कहाँ पर जाएंगे? प्लीज हमें यहीं पर रहने दो और हमें माफ कर दो शिवानी। हाँ शिवानी, हमें माफ कर दो, हमने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया है। वो दोनों शिवानी के सामने बहुत गिड़गिड़ाते हैं और उसके बाद शिवानी उन्हें माफ कर देती है और अंत में बेईमान ही सही लेकिन तीनों साथ में रहने लगते हैं। कमला का बेटा रोहन काठमांडू में एक बिजनेस ट्रिप के लिए गया होता है। आज वो वहां से पूरे दो महीने बाद घर आने वाला होता है, इसीलिए कमला बहुत उत्सुक होती है। जैसे ही वो दरवाजा खोलती है, वो रोहन के साथ एक नेपाली लड़की जीनी को देखकर हैरान रह जाती है।
ये क्या रोहन बेटा, ये पिंग पोंग को क्यों उठा लाया तू? कौन है ये लड़की?
माँ, ये जीनी है। मैं जब नेपाल बिजनेस मीटिंग करने गया था तब वहाँ पास के टी स्टॉल में ये काम करती थी और हम दोनों मिलते गए और यूं ही दो महीनों में हमें एक दूसरे से प्यार हो गया और हम अब एक साथ जिंदगी जीना चाहते हैं। आंटी जी, मैं अनाथ हूँ, मेरा नेपाल में कोई नहीं है। क्या आप मेरे और रोहन के रिश्ते को अपना कर हमारी शादी के लिए हाँ करेगी?
अरे नालायक लड़के, अपनी अकल क्या वही काठमांडू में छोड़ के आया है क्या?
जो इस नेपाली को लेकर आया तू? निकल जा तुम मेरे घर से, चलो निकलो।
कमला गुस्सा होकर जिनी को घर के बाहर निकालती है और तभी वहां मोहल्ले के सारे लोग भी इकट्ठा हो जाते हैं। माँ, ये आप क्या कर रही है? जिनी कहाँ जाएगी? उसका मेरे सिवा इस दुनिया में कोई नहीं है। मुझे तो लगा था कि आप खुशी खुशी हम दोनों के रिश्ते को स्वीकारेंगे।
कभी नहीं, कभी नहीं स्वीकारूंगी मैं इस नेपाली को। अरे भारत की सारी लड़कियां क्या तेरी बहन बन गई थी क्या? मैं एक नेपाली लड़की को अपनी बहू कभी नहीं बनाऊंगी।
लेकिन माँ।
बस अब मैं एक शब्द भी नहीं सुनना चाहती। ले जा इस मनहूस नेपाली को यहाँ से।
सभी मोहल्ले वाले हंसने लगते हैं। वही जिनी बहुत उदास होती है। रोशन जिनी को अपने घर के पास वाले किराए के घर में ही रुकाता है। नेपाल में मौसम काफी खराब चल रहा है, इसीलिए मैं इस हफ्ते यही रुकूंगी, फिर चली जाऊंगी। तुम्हारे इस गांव से भी और तुम्हारी जिंदगी से भी। मुझे माफ कर दो जिनी, जो सब हमने सोचा था उसका पूरा उल्टा ही हो गया। मैंने तुम्हारा दिल दुखाया है जिनी, I am really sorry. नहीं रोशन, तुम माफी क्यों मांग रहे हो? अब तुम्हारी माँ को मैं पसंद नहीं हूँ तो तुम क्या कर सकते हो? एक दिन कमला बाजार में सब्जी खरीदने जाती है।
क्यों कमला बहन, तुम्हारा बेटा तो एकदम सीमा पार ही चला गया, वो भी एक नेपाली बहू लाने के लिए। <laughs> उस छोटी आंखों वाली लड़की से प्यार कर बेटा तुम्हारा लड़का, सच में उस लड़की को देख तो हंसी ही आ जाती है। जो करने लगती है वो मोमोज कहीं की। <laughs> सब्जी खरीदो और दफा हो जाओ यहाँ से, अपनी ये सड़ी हुई शक्लें लेकर। तुम्हारे बेटों ने कोई हूर की परियों से शादी नहीं की है, तुम्हारी बहू है तो एकदम गोबर जैसे शक्लों वाली है।
हम्म, हाँ हाँ, तुम्हारे बेटे ने भी कोई हूर की परी से प्यार नहीं किया है, वो तो एक नेपाली को लेकर आया है।
हाँ तो क्या हुआ, उसने उससे शादी थोड़ी की है। मेरा बेटा तो एक अच्छी और सुंदर भारतीय लड़की से ही शादी करेगा, देखना तुम चुड़ैलो।
हम्म, इतना कहकर कमला वहां से चली जाती है और घर जाकर वो अपने बेटे के लिए फोन पर रिश्ते ढूंढने लगती है।
हाँ अनीता बेटा, आ जाएंगे हम फिर अगले हफ्ते। जी जी, रिश्ता तो वैसे भी पक्का ही समझिए, क्योंकि मेरा बेटा मेरी बात कभी नहीं टालता। <laughs> जी जी जी, चलिए रखती हूँ फोन।
माँ,
ये आप क्या कर रही है? प्लीज़ मेरे जज्बात को समझिए। अरे माना कि जीनी नेपाली है, लेकिन उसके नेपाली होने से क्या हो जाता है? है तो वो भी एक इंसान ही ना। मैं थोड़ी ना किसी आतंकवादी या एलियन से शादी कर रहा हूँ। कितनी गुनी और सुंदर है वो।
अरे सुंदर लड़कियों की हमारे गांव में भी कोई कमी नहीं है। चुपचाप जैसे मैं कह रही हूँ वैसा ही कर और जल्दी से उस नेपाली को उसके नेपाल में पार्सल कर दे, वरना मैं उसे परलोक पार्सल कर दूंगी।
रोशन को अपनी माँ की इन बातों का बहुत बुरा लगता है, लेकिन वो उसे उल्टा जवाब नहीं देता और चुपचाप वहां से चला जाता है। दिन गुजरते जाते हैं और जीनी का जाने का समय नजदीक आ जाता है। कल दोपहर की ट्रेन है, कल मैं चली जाऊंगी यहाँ से। सब कुछ छीना है लाइफ ने मुझसे हमेशा, बचपन में माँ पापा और अब रोशन भी। खुद से ही बातें करते हुए जीनी सड़क पर चल रही होती है। तभी वो वहां पर कुकिंग कंपटीशन का पोस्टर देखती है। कुकिंग कंपटीशन 2023, जिनके स्टॉल पर सबसे ज़्यादा ग्राहक आकर खाना खाएंगे वो बनेगा इस कंपटीशन का विनर। मूड तो वैसे भी खराब है, मैं नहीं लूंगी इस कंपटीशन में पार्ट। तुम्हें पार्ट लेना होगा जीनी, मेरे लिए। जीनी, अगर इस कंपटीशन में तुम मोमोज बनाकर बेचोगे तो पूरा मोहल्ला तुम्हारे मोमोज का फैन हो जाएगा। एंड ट्रस्ट मी, जिन लोगों ने तुम्हारा मजाक उड़ाया है वही तुम्हारे तारीफों के फूल बांधेंगे। लेकिन रोहन, हम दोनों अलग होने वाले हैं जीनी, एक आखिरी इच्छा पूरी कर दो मेरी।
रोहन के कहने पर जीनी उस कुकिंग कंपटीशन में हिस्सा लेती है और अपना मोमोज का स्टॉल लगाकर मोमोज बेचने लगती है।
अरे वो देखो, रोहन की नेपाली प्रेमिका का स्टॉल लगा है।
चलो आज इस नेपाली चिपकली से मोमोज चख लेते हैं।
सभी जीनी के मोमोज खाने आते हैं और चंद ही मिनटों में उसके स्टॉल पर ग्राहकों की लंबी कतार लग जाती है। सभी उसकी खूब प्रशंसा करते हैं।
अरे वाह, ये फ्राइड मोमोज तो बहुत ही स्वादिष्ट है।
तुम तो सच में लाजवाब मोमोज बनाती हो जीनी। Thank you aunty, मैंने तंदूर मोमोज भी बनाए हैं, आप वो भी चखना, आपको जरूर पसंद आएंगे। ये सब कमला चुपके से देखती है। तभी उसके पास वह दोनों औरतें आती हैं।
कमला बहन, हम गलत थे, तुम्हारे बेटे ने तो नेपाल से हीरा लाया है, हीरा।
जिनी तो वाकई में एक गुनी और समझदार लड़की है और ऊपर से इतना अच्छा नेपाली खाना भी बनाती है। हमने उसके मोमोज भी खाए और नेपाली नूडल्स भी। काश हमारी बहुएं भी जिनी जैसी होती। ये सब देख कमला बहुत खुश हो जाती है और वो जीनी के पास जाकर उससे कहती है, मुझे माफ कर देना जीनी बेटा, मैंने तुम्हारा बहुत अपमान किया, लेकिन धीरे धीरे वक्त के साथ मैं समझ चुकी हूँ कि मैं कितनी गलत थी जो तुम जैसी इतनी अच्छी लड़की के साथ इतना बुरा बर्ताव कर रही थी। चलो जल्दी घर चलो, शादी की तैयारियां शुरू करते हैं। क्या सच में? हाँ मेरी प्यारी जिनी, अब घर पर तुझे बहू बनकर आना है। <laughs> थैंक यू सो मच माँ, thank you so much aunty ji. और इस तरह अंत में कमला रोहन और जिनी के रिश्ते को स्वीकार कर उन दोनों की धूमधाम से शादी कराती है।